तो पार्ट वन और टू की वीडियो में हमने बात किया कि किस तरह से Kishor Biyani जी ने पैंटालून्स की शुरुआत करी, उसके बाद वो Big Bazaar में एंटर किए और किस तरह से वो डेस्टिनेशन मॉल्स और बहुत सारी चीजें वो ऐड करते गए। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं क्यों Big Bazaar फेल हो गया। वो अगर हम इसके पहले की जर्नी नहीं बात करते तो बातें अधूरी रह जाती, इसलिए हम इसमें और थोड़ा डिटेल में जाने की कोशिश करेंगे कि अब Big Bazaar क्यों फेल हो गया। तो साल 2007 में इन्होंने फ्यूचर ग्रुप के अंदर future generally life insurance add किया। अब इसमें ये इंश्योरेंस भी करना शुरू कर दिए थे लोगों का, जो कि बाद में एक बहुत कॉस्टली चीज इनके लिए पड़ी और ये बिजनेस इनका फेल हो गया। ये साल 2007 था जो कि भारत के लिए सबसे इंपॉर्टेंट साल में से एक था, क्योंकि इसी साल सबसे बड़ी कंपनी भारत की फ्लिपकार्ट की शुरुआत हुई थी और अब India ऑनलाइन जाने की धीरे-धीरे शुरुआती दिनों में था। फ्लिपकार्ट उस समय कोशिश कर रहा था कि वो किताबें बेचे और कस्टमर का एक्सपीरियंस ज्यादा से ज्यादा बेटर करे, क्योंकि India उस समय अभी ऑनलाइन बाइंग नहीं कर रहा था। और इसी को देखते हुए यहाँ पे Kishor Biyani जी ने अपना फ्यूचर बाजार डॉट कॉम की शुरुआत करी और इसके थ्रू वो हर जगह एक्सपेंड करना चाहते थे। और इनकी कोशिश थी कि वो हमेशा, जैसे कि वो ऑफलाइन में जाते थे, एक स्टोर खोला, उसके बाद दूसरे स्टोर पे तुरंत दो महीने के अंदर चले गए। तो Kishor Biyani जी ज्यादा बड़े पैसों में यकीन करते थे, इस वजह से उनको ऑनलाइन में कोई सेल्स दिखाई नहीं दे रही थी। छोटी मोटी सेल उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। और इसका परिणाम ये हुआ कि उनको साढ़े तीन सौ करोड़ का लॉस हुआ और एक साल के अंदर ही उन्होंने अपना ये ऑनलाइन का जो बिजनेस था वो बंद कर दिया। इसके बाद आता है साल 2008, जो कि सबसे मुश्किल भरा साल था यहाँ पे फ्यूचर ग्रुप के लिए, क्योंकि इस समय ग्लोबल रिसेशन आया था और पूरी दुनिया में मंदी का दौर था और इनका डेप्थ अब बढ़ता जा रहा था, क्योंकि इतने सारे मॉल्स, इतने सारे लैंड्स और इतना ज्यादा कस्टमर एक्विजिशन के पीछे जो इन्होंने पैसा लगाया था वो सब के लिए इन्होंने उधार मार्केट से लिया था, तो इनका डेप्थ लगातार मार्केट में बढ़ता जा रहा था। 2008 में डेप्थ इतना ज्यादा बढ़ गया कि इन्हें 2009 में अपनी कंपनी का डीमर्जर करना पड़ा और कंपनी का पूरा स्ट्रक्चर चेंज करना पड़ा। अब इन्होंने सिर्फ चार चीजों में अपनी कंपनी को रखा, पैंटालून्स, सेंट्रल, Big Bazaar और फूड बाजार। यहां पे Kishor Biyani जी ने सोचा कि इस तरह से अगर हम कंपनी को रीस्ट्रक्चरिंग करेंगे तो हमारा डेप्थ कम हो जाएगा, लेकिन ये चीजें वर्क नहीं किया और साल 2012 आते आते इनके ऊपर करीब 8000 करोड़ से ज्यादा का डेप्थ हो चुका था। अब यहां पे Kishor Biyani जी के लिए बड़ी मुश्किलें पैदा होने लगी थी। तो अब इनका जो सबसे बड़ा प्लेयर था पैंटालून्स, अब उसको बेचने की बारी थी और यहां पे उन्होंने अपना डेप्थ कम करने के लिए आदित्य बिरला ग्रुप को अपना पैंटालून्स का पूरा मार्केट बेच दिया करीब 1600 करोड़ रुपए में। और इसमें इन्होंने 50.1% पूरा जो पैंटालून्स का बिजनेस था वो उठा के आदित्य बिरला ग्रुप को बेच दिया। इससे उन्होंने सोचा कि डेप्थ कम होगा, लेकिन Kishor Biyani जी ने यहां से भी सीख नहीं लिया, वो डेप्थ और ज्यादा लेते गए। साल 2013 में दोबारा कोशिश किया Kishor Biyani जी ने ऑनलाइन आने का, क्योंकि उस समय अब ऑनलाइन का फॉर्मेट बढ़ता जा रहा था, कई सारे प्लेयर्स आ गए थे। यहां पे अगर हम बात करें तो बिग बास्केट भी आ चुका था, फ्लिपकार्ट अब अच्छा कर रहा था India के मार्केट में, और जबोंग, स्नैपडील जैसे कई प्लेयर्स थे। तो इन्होंने दोबारा हाथ आजमाया इस मार्केट में और यहाँ पे इन्होंने बिग बाजार डायरेक्ट की शुरुआत करी। अब ये आज की डेट के नॉर्मल जो ऑनलाइन है उससे अलग था। यहाँ पे इन्होंने फ्रेंचाइजी मॉडल निकाला। वो ये था कि आप बिग बाजार की फ्रेंचाइजी लीजिए और आपको जितने भी ऑर्डर आते हैं उसके लिए जितना भी इन्वेंट्री की जरूरत है वो सब कुछ यहाँ पे बिग बाजार आप तक पहुंचाएगा। आपको पूरा इनका बिजनेस उस एरिया में मेंटेन करना है। लेकिन दोस्तों ये चीजें भी काम नहीं किया और इसमें भी इनको एक लॉस बड़ा झेलना पड़ा और इन्हें इस बार भी ये ऑनलाइन पूरी चीजें बंद करनी पड़ी। Kishor Biyani जी का ऐसा मानना था कि जो India का फ्यूचर होने वाला है वो रिटेल का पूरी तरह से ऑफलाइन ही होगा, ऑनलाइन का कोई बड़ा फ्यूचर नहीं है। इसीलिए वो चाहते थे कि हम India के साउथ India में हम ज्यादा से ज्यादा अपने आप को एक्सपेंड करें। इसलिए अब उन्होंने 2014 में कई बड़े ब्रांड्स को खरीदना चालू किया। यहाँ पे उन्होंने नीलगिरी चेन्स ऑफ ग्रोसरी को करीब 300 करोड़ रुपए में खरीदा था 2014 में, और साल 2016 में इन्होंने इजी डे खरीदा। उसके बाद इन्होंने हेरिटेज फ्रेश खरीदा जो कि एक बैंगलोर बेस्ड कंपनी थी। ये सब कंपनियों के लिए ये कर रहे थे कि साउथ में ये अपने आप को एक्सपेंड कर सके। अब इन सब चीजों के लिए मार्केट से लगातार पैसे उठाते जा रहे थे। अब दोबारा फिर ये वही गलतियां कर रहे थे। इसके बाद इन्होंने 2017 में हाइपर सिटी को 650 करोड़ में खरीदा, ये भी एक बड़ी चेन है। और साल 2018 में इन्होंने ई जोन को भी खरीद लिया। अब इतनी सारी कंपनियों को ये एक्वायर करते जा रहे थे। इनका मानना था कि फ्यूचर जो India का होने वाला है वो ऑफलाइन ही होगा, लेकिन India का जो बाइंग पैटर्न था वो दोस्तों लगातार बदलता जा रहा था और Kishor Biyani जी अभी भी ऑफलाइन में ज्यादा से ज्यादा पैसे डाल रहे थे और अपने पैसे नहीं, ये मार्केट से पैसे उठा के डेप्थ अपने ऊपर लेते जा रहे थे। दोस्तों एक बार मैं इनका कोर बिजनेस का जो पहला आइडिया था बिग बाजार का वो मैं आपको याद दिलाता हूं। इनका मानना था कि India में जो भी मार्केट्स होते हैं रोड के किनारे उसमें बहुत भीड़ होती है, उसी पूरे फॉर्मेट को इन्होंने बिग बाजार के रूप में लाया था। वो बेहतर एक सक्सेसफुल मॉडल था। लेकिन अब यहां पे ये ज्यादा से ज्यादा एक्विजिशन कर रहे थे बिना प्रॉफिट में आए। अब इनके सामने कुछ ऑफलाइन में भी बड़े प्लेयर थे, RELIANCE फ्रेश था, स्पेंसर्स था, यहाँ पे मैक्स था, डीमार्ट तक आ चुका था। डीमार्ट एक इनसे ज्यादा बेहतर कंपनी चल रही थी क्योंकि वो अपने प्रॉफिट से ही वो अपना दूसरा ब्रांच खड़ा कर रहे थे और ये डेप्ट से दूसरा ब्रांच खड़ा कर रहे थे। तो ये दोनों कंपनियों में अंतर था। बिग बाजार के कब्र में आखिरी कील तब पड़ी जब साल 2019 के बाद यहां पे पैंडेमिक आया। और 2019 के अगर हम सितंबर में बात करें तो इनके ऊपर टोटल 12,778 करोड़ रुपए का डेप्थ हो चुका था। इसके बाद आता है पेंडेमिक, और अगर हम इनका पेंडेमिक में टोटल ग्राफ देखें तो एक महीने के अंदर ये कंपनी बहुत बुरी तरह से गिर गई। आज 2 मार्च 2020 को कंपनी का जो मार्केट का शेयर प्राइस था वो 303 रुपए था और 8 अप्रैल 2020 को करीब चौसठ रुपए इनका शेयर का प्राइस आ गया था। 80% इनका शेयर का प्राइस गिरा था एक महीने के अंदर। वो इसलिए हुआ क्योंकि गवर्नमेंट ने सिर्फ इसेंशियल प्रोडक्ट्स खरीदने का अलाउ किया था और लोग नहीं चाहते थे कि वो मॉल्स में उस टाइम जाएं क्योंकि लोगों को डर था कि हमें कोविड हो जाएगा तो हमारी डेथ हो सकती है, और इस तरह हमारे आपके आसपास हो भी रहा था।
तो अब यहाँ पे सब लोग अपने आसपास के किराने की दुकानों से ही सामान जाके ले रहे थे, कोई बड़े मॉल्स में नहीं जाना चाहता था और बिग बाजार को यहाँ पे एक बड़ा घाटा होने लगा। अब समय ये आ चुका था कि अब इनको ये पूरा बिग बाजार ग्रुप बेचना था। तो यहाँ पे अब इन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया। अगस्त 2020 में इन्होंने फ्यूचर ग्रुप के अंदर का पूरा रिटेल, होलसेल और लॉजिस्टिक्स और वेयर हाउसिंग का जो पूरा बिजनेस था उसको 24,713 करोड़ रुपए में reliance retail को बेच दिया, क्योंकि अब इनके पास लॉस से उबरने का कोई रास्ता नहीं था। reliance और बिग बाजार के बीच में जो डील थी कि फ्यूचर ग्रुप के अंदर आने वाला big Bazaar, FBB, Easy Day, Central, Food Hall format, ये सारे जो 1800 India में स्टोर्स हैं ये सब कुछ reliance retail के हो जाएंगे और ये सारे आउटलेट्स India के 420 शहरों में हैं। लेकिन दोस्तों इसमें एक ट्विस्ट आता है। साल 2019 में, एक साल पहले, अमेजॉन और बिग बाजार के बीच में भी एक डील हुई थी और इस डील में अब जो टर्म्स एंड कंडीशन थी कि अब अगर फ्यूचर ग्रुप को अपने आप को बेचना है किसी को तो उसे सबसे पहले अमेजॉन से पूछना होगा और उसे खरीदना है तो। और दूसरी चीज इसमें यह थी कि अमेजॉन के किसी भी कंपटीटर को यहां पे बिग बाजार नहीं बेचा जा सकता है। तो दोस्तों ये कुछ पहले की डील हुई थी और इसके बाद जब reliance और बिग बाजार के बीच में डील हो गई तो अमेजॉन ने यहां पे सवाल उठाया क्योंकि उनके बीच का टर्म्स एंड कंडीशन था। अमेजॉन जाके सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर में एक केस दायर करता है और एसआईएसी अपना जो पूरा जजमेंट रहता है वो अमेजॉन के फेवर में करती है। लेकिन यहाँ पे एक और ट्विस्ट आता है कि India के कानून जो है वो बाहर के कानूनों को नहीं मानता है। तो यहाँ पे अब बिग बाजार ने भारत के कोर्ट में जो अपना पक्ष रखा वो ये था कि फ्यूचर कूपन के बीच में डील हुई थी, ना कि फ्यूचर रिटेल के बीच में। तो अब ऐसे कई सारे ट्विस्ट आते गए और बहुत सारे चेंजेस होते गए। अभी कुछ ऐसी न्यूज है कि अमेजॉन अपने जो पैसे इन्वेस्ट किया था वो पूरे पैसे वापस मांग रहा है बिग बाजार से इस डिस्प्यूट को खत्म करने के लिए। और दूसरी तरफ ये भी न्यूज है कि 200-300 से ज्यादा स्टोर्स पे अमेजॉन, reliance ने फ्यूचर ग्रुप के अभी तक अपना कब्जा कर लिया है। लेकिन दोस्तों इन फ्यूचर जो रिजल्ट आने वाला है वो यही है कि सब कुछ reliance ग्रुप को ही जाने वाला है, क्योंकि India में reliance ज्यादा पावरफुल है। लेकिन दोस्तों अगर हम इस वीडियो में अपनी लर्निंग समझने की कोशिश करें तो कुछ बड़ी बिजनेस के लर्निंग्स है हमारे लिए। सबसे पहली चीज है कि आपको ओवर एम्बिशियस नहीं होना है, जैसा कि यहां पे Kishor Biyani हो गए। बिग बाजार एक बहुत ही सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल था और जिस तरह से ग्रोथ हो रही थी वो सबको दिखाई दे रही थी, क्योंकि इसी के तर्ज पे डीमार्ट भी शुरू हुआ था। अगर हम बात करें कि इनकी जो सबसे बड़ी गलती ये थी कि ये फाइनेंस में भी एंटर किए, ये रियल एस्टेट में भी एंटर किए, ये इंश्योरेंस में भी एंटर किए। अब दोस्तों आपका जो कोर बिजनेस था आप उसे छोड़ के आप अलग-अलग सेगमेंट्स में एंटर करते जा रहे हैं। ये पहली बिग बाजार की गलती थी जिस वजह से उनके ऊपर डेप्थ बहुत ज्यादा बढ़ गया और उन्हें pantaloon को बेचना पड़ा। दूसरी अगर हम इनकी गलती समझने की कोशिश करें तो Kishor Biyani जी अपनी पहली गलती के बाद दूसरी बार भी कस्टमर को नहीं समझ रहे थे। 2010-12 के बाद India में लोग ऑनलाइन पैटर्न अपनाने लगे थे। फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, जैबोंग जैसे हमने बहुत सारी कंपनियां बात किया। ग्रोसरी सेक्टर में भी बहुत सारी ऑनलाइन कंपनी आ रही थी, ग्रोफर्स आ रहा था, बिग बास्केट आ रहा था, इस तरह से बहुत सारे ब्रांड India में खुलते जा रहे थे। सब लोग ऑनलाइन जा रहा था और ये ऑफलाइन में नीलगिरी और इजी डे जैसी कंपनियों को खरीदते जा रहे थे। ये इनकी दूसरी बड़ी गलती थी अपने कस्टमर को ना समझना। अगर हम इनकी तीसरी गलती समझने की कोशिश करें तो इन्होंने अपने कंपटीटर को नहीं सुना।
इन्हें देखना चाहिए था कि किस तरह से डीमार्ट एक सक्सेसफुल वेंचर बनता जा रहा है। तो दोस्तों ओवरऑल हम इस वीडियो में ये लर्न कर सकते हैं कि एंटरप्रेन्योर बनना एक टफ टास्क है, लेकिन उससे भी टफ टास्क है कि उस वैल्यू को आप रिटेन कब तक कर पाते हैं। बहुत अच्छे एंटरप्रेन्योर थे Kishor Biyani, लेकिन उस पूरी लेगेसी को बहुत लॉन्ग टर्म ये नहीं चला पाए, क्योंकि जो लोगों का मूड है, लोगों का जो बाइंग पैटर्न है, वो दिन पर दिन बदलता जा रहा है। आपका कंपटीटर आपके हर एंगल से आपको देख रहा है और आपको भी अपने आप को हर समय चेंज करते जाना है, जो कि यहाँ पे Kishor Biyani जी नहीं कर पाए और अलग-अलग सेगमेंट में घुसने के चक्कर में वो अपना पूरा big bazaar group लॉस कर चुके हैं। दोस्तों यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो जेन्युइनली इंफॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। कमेंट ऑप्शन में लिख के आप अपनी लर्निंग भी बताइए ताकि मैं और आप वहां पे डिस्कस कर सकें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो, मिलेंगे अगली वीडियो में फिर से। आज के लिए बस इतना ही।